हेलो माई फ्रेंड्स कैसे हो मैं हूँ आपका रफी सर और आज मैं आपको बहुत ही इंपोर्टेंट ट्रिक देने जा रहा हूं और डैट इस ऑल अबाउट बायो मॉलीकूल चेप्टर में कार्बो हाइडरेट के बारे में तो यूनो कार्बो हाइडरेट को बेसिकली हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं one is called monosaccharide second is called oligo and third is called poly तो पहला कौन होगे आपका mono तो mono what's clear है कि one दूसरा है oligo right और तीसरा आपका polysaccharides तो आप किस condition में mono बोलेंगे oligo बोलेंगे and poly बोलेंगे तो that's very simple आप क्या करेंगे इस carbohydrate को water में डाल देंगे that means उसको नहा देना है पानी में डानने के बाद आपको देखना है कि हो क्या रहा है अगर पानी में डानने के बाद वो break नहीं हुआ further hydrolyze नहीं हुआ that means आपने ये डाला और ऐसा ही रह गया तो इसको बोलेंगे monosaccharides और इसके example भरे परे हैं जैसे glucose glucose में you know four chiral center है right तो 16 इसका isomer होंगे तो वो 16 के 16 सब क्या है monosaccharide fructose glucose का ही एक isomer right manose या ribose तो ये सारे के सारे आपके क्या है monosaccharide है that means इन सब को water में डालोगे तो further hydrolyze नहीं होगा जो आपने डाला वो उसी form में रह जाएगा और ये सारे के सारे क्या होंगे reducing होंगे nature में reducing in the sense कि अगर इसकी reaction failing solution से कराऊगे या tolerance reason से कराऊगे तो ये reaction कर जाएंगे तो ये खुद tolerance वाले जो ag plus होते हैं वो reduce हो जाएंगे और ये सब oxydize हो जाएंगे तो इसलिए इसको बोलते हैं reducing sugar तो सारे के सारे monosaccharide क्या है reducing है अब हम आते हैं बात करते हैं oligo पे चुकि इसके बारे मैं already मैं detail में अपने video lecture ने पढ़ा रखा हूँ आज जो मेरा important lecture रहेगा वो इस पे ही mainly रहेगा बट classification के बाद मैं उसको discuss करता हूँ oligo का मतलब क्या है कि अगर आपने कोई saccharide डाला और आपको मिल गया 2 तो इसको बोलेंगा oligo या 3 मिल गए बिरेक हो गई है तीन पार्ट में तो भी बोलेंगा oligo तो 2 से लेकर के 10 unit तक 2 से 10 unit में अगर बिरेक हो गया water में डालने के बाद तो इसको बोलेंगे oligo जिसमें हमें अभी इस video lecture में 2 के बारे में पढ़ना है कि अगर 2 में बिरेक होते हैं तो कैसे उसके structure नेम ये सब को याद रखेंगे 2 में बिरेक होंगे तो disaccharide, 3 में होंगे तो try, 4 में होंगे तो tetra and so on ये name पढ़ जाएगा तो अगर आपने saccharide को water में डाला और 2 से 10 unit मिल रहा है तो उसको बोलेंगे oligo उसका example है आपके पास सुक्रोज, maltose, lactose जो आज की lecture का important point है इसको पढ़ने वाले हैं इसमें सिर्फ सुक्रोज, non-reducing है बाकी ये दोनों आपका क्या reducing है ये दोनों आपका R for reducing ये दोनों reducing है शिर्फ सुक्रोज, non-reducing है और तीसरा polysaccharide तो name सी के लिए रहे कि अगर इसको water में डाला तो बहुत सारे आपको मतलब 10 से जादा होना चाहिए एक point होगा है, 10 से जादा अगर आपको unit मिर रहा है तो उसको बोलेंगे polysaccharide उसका example है starch और cellulose तो you know cellulose जो है वो plant cell में मिलता है ये सब लोग जानते हैं, just information, cellulose, plant cell में मिलता है याद रखने के लिए PC words है कि plant cell में cellulose मिलता है और जितने भी polysaccharide है सब non-reducing है तो देखो मैं reducing, non-reducing का सिधा concept ही clear कर देता हूँ, आपके पास सारे के सारे reducing है except polysaccharide और oligo में सुक्रोज, इनको छोड़ करके बाकी सब आपके reducing है that means sucrose and polysaccharide non-reducing है यह जो polysaccharide है वो sweet नहीं होते हैं इसलिए इसको कभी-कभी हम लोग non-sugar के नाम से बोलाते हैं तो कभी question ऐसे ही पूछ सकता है, 4 option दे दिया, which is non-sugar तो वो polysaccharide होंगे, that means starch है, cellulose option में से हो जाएगा क्योंकि यह sweet नहीं होते हैं तो यह हो गया introduction, आज की lecture में अब हम बात करने वाले किस पे? डाई सेकराइट पे, कि अगर हमने कर्वाइडरेट को water में डाला, दो molecule मिले तो वो किस-किस से मिलके बने होंगे, उसके structure and उससे related problem कैसे? पूछे जा सकते हैं, उसको discuss करेंगे चलिए, अब हम बात करते हैं, tricks की और रफी सर जो tricks देते हैं, वो concept के साथ देते हैं यह ध्यान रखना, concept के साथ मैं trick देता हूँ, हवा में बातें नहीं करता हूँ तो देखो, trick का point क्या है? कि हमें जो पढ़ना है वो disaccharide पढ़ना है, that means water में डानने पर आपको दो unit मिलेंगे, monosaccharides के तो कौन-कौन है, disaccharide, तो एक तो सुक्रोज है आपके पास, एक है maltose और एक है lactose तो सुक्रोज को अगर water में डालेंगे, तो आपको क्या-क्या मिलेगा? एक alpha-D glucose मिलेगा और एक beta-D fructose मिलेंगे, similarly अगर maltose को डालोगे, तो दो molecule of alpha-D glucose मिलेंगे, और lactose को अगर water mat करोगे, तो दो molecule of, sorry, one molecule of beta-D galactose मिलेगा, और another molecule of beta-D glucose मिलेगा, नाव देखो, exam में problem क्या होते हैं कि अब यह सब चीजे याद होनी चाहिए, तो हम पहले आपको समझाएंगे, और फिर उसके बाद रफी सर का tricks work करेगा, अब इसको याद कैसे रखेंगे, तो देखे हमने बनाया है, बहुत ही, easy way connect किया है, ध्यान से देखो, सुक्रोज को हम कैसे याद रखेंगे, मैंने alpha word से उठाया है, अरे, alpha से अरे, ओके, beta से बाबा, अरे, बाबा, d for dextro, मतलब देखो, अरे, बाबा, देखो, जो g है, glucose का g, right, और फरक्टोज का f, gf, अरे, बाबा, देखो, gf का connecting word है, अरे, बाबा, देखो, gf का सुक्रोज, तो सुक्र करो, तो मेरा rhyming word क्या है, किसी को भी याद हो जागा, अरे, बाबा, देखो, gf का सुक्र करो, तो इसका क्या मतलब हुआ sir तो मतलब यह हुआ अरे बाबा का मतलब क्या अरे का मतलब क्या है? कि alpha बाबा मतलब beta तो alpha d देखो मतलब इसमें दोनों ही dextra है चाहे वो glucose हो या fractrose हो glucose वाला क्या है? पहले जो लिखा अरे, बाबा तो array के लिए पहले G आ गया बाबा के लिए fructose के लिए बीटा वर्ड आ गया तो very simple word हो गया array बाबा देखो GF का सुक्र करो तो that means alpha D-glucose array मतलब alpha D-glucose और बाबा मतलब beta और D for देखो dextro दोनों ही dextro हैं और GF पहला पहला वर्ड ले लिए सुक्र मतलब alpha D-glucose और beta D-fructose से सुक्रोज मिलेगा आपको वैसे इसको कैसे याद रखेंगे maltose को तो इसमें क्या मिल रहा है दो molecule of alpha D-glucose तो D से again dextro देखो okay glucose से मैंने goal word बना दिया है maltose का mal word ले लिए राइट तो goal mal तो कैसे याद रखेंगे देखो goal mal goal mal एक picture थी राइट देखो goal mal का क्या मतलब है यहाँ पर समझो देखो मतलब यह हो गया dextro goal मतलब glucose और mal मतलब देखो mal से तो maltose हो रही है यह क्या बता रहा है कि alpha वाला ले लेना आपको तो इसमें दोनों कोन है alpha वाला A for alpha तो देखो goal mal से याद रख लेंगे lactose को कैसे याद रखोगे आप तो इसमें beta D galactose है और beta D glucose है तो beta से मैंने बना लिया beta और दोनों D है तो D से बना लिया, dextro से बना लिया देखो, तो कैसा वड़ हो गया beta देखो, क्या देखना है कि अगर गला में glue लगाओगे beta देखो, गला में glue लगाओगे, तो लगपती बन जाओगे तो क्या है यह वला trick? रखो, गला में glue लगाओगे, लगपती बन जाओगे तो यह connection कैसे हुआ? beta मतल Uber देखो, मतलब D गला मतलब Galactose glue मतलब Glucose तो क्या बन जाओगे? लगपती मतलब लेक्टोज मिल जाएगा तो I hope ये मेरा trick समझ माया होगा अब हम इसके structure की बात करते हैं चली अब हम बात करते हैं कि इसके structure को कैसे draw करेंगे तो that's very simple आप ध्यान से देखो तो मैंने एक इदर Fischer projection लिया है आप देखो कि OH right में है तो ये मेरा कौन है D-glucose मैंने कैसे याद करवाए था carbon number 3 पे configuration change है 3G वर्ट से बोला था आपको बाकी सम्में OH right में तो ये D-glucose है ये आपका fructose हो जागा इसमें भी OH right में है तो ये आपका D-fructose है क्यों क्योंकि carbon number 3 पे change है बाकी सम्में OH right में है और ये जो आपका वो galactose है right galactose है कैसे क्योंकि इसमें carbon number 3,4 दोनों पे हमने change कर दिया आप देख सकतो 3 पे भी OH left में आ गया 4 पे भी OH left में आ गया है तो 3,4 दोनों पे change कर देंगे तो galactose हो जागा ये मेरा video lecture number 1 में trick दे रखा आपको इन सब का मैंने how earth projection बनाया है जो कि again trick में दे रखा हो और यहाँ पे अगर OH up में होगा तो इसको beta बोलेंगे OH down मोगा तो alpha वैसे ही same OH up में होगा तो beta OH down मोगा तो alpha OH up में तो beta और alpha तो ये मैंने how earth projection बना लिया है क्योंकि ये aldehyde है तो इसका pyrean से बनेगा और ये ketone है तो इसका furion से बनेगा तो इदर में 5 में बनेंगे और इदर में 6 में बनेंगे तो ये how earth projection भी कैसे बनाना है ये आपको बता रखाओ now हम बात करते हैं अपना disaccharide that is sucrose तो sucrose कैसे आपको याद करवाए था याद करो कि अरे बाबा देखो GF का सुक्र करो तो अरे बाबा मतलब एक तो आपको alpha D glucose लेना है और एक beta D fructose लेना है अरे बाबा देखो GF का सुक्र करो now the question is कि alpha D glucose ये आपके सामने में alpha D glucose तो आप क्या करेंगे एक alpha D glucose बना ले right alpha D glucose का क्या मतलब हो गया alpha मतलब क्या हो गया कि OH down मंगे तो इदर OH down में H up में ये carbon number 2, 3, 4 और ये 5 and 6 तो इदर CH2 OH up ये बना सकते हैं alpha यहाँ से भी आप convert कर सकते हैं तो ये आपका अनुमेरिक करवन number 1, 2 2 पे अगर दियां से देखो OH right में है तो यहाँ पे down हो जाएगा 3 पे OH left में है तो यहाँ पे up हो जाएगा right 4 पे OH right में है तो down हो जाएगा तो ये आपका मैंने बना दिया alpha D glucose यह हो गया alpha D glucose और beta D fructose कैसे बनाएंगे तो यहाँ से ले सकते हैं right तो beta D fructose का मतलब क्या हो गया कि एक तो पहले आप क्या करो fructose बनाओ right तो इदर यह oxygen ले करके यह हमने connect कर दिया okay माल लेते हैं यह inumeric करवन है तो यह हो जाएगा आपका beta D बनाना यह ध्यान रहे तो beta का मतलब क्या होगा कि OH आपका अप में रहेगा right और CH2 OH down में रहेंगे और इदर यह तो यह 1 हो गया यह 2 हो गया यह 3 4 and 5 तो 3 पे आप ध्यान से देखो उसमें तो 3 पे OH left में है तो 3 पे OH left मतलब आप में हो जाएगा 4 पे OH right में है तो down में हो जाएगे और CH2 OH always up रखना है तो यह हमने बना दिया beta D fructose देखो बहुत simple है यह दोनों बना दिया और आपको क्या करना है इसका मानलो H ले लिया और इसका OH यह water आपको बाहर कर देना है तो यह water बाहर करते ही आप ध्यान से देखो क्या हो गया एक oxygen यह वाला इससे attach हो जागा यह हमने बाहर कर दिया COC मतलब ether linkage आ गया तो अगर आप ध्यान से देखो तो जो आपका aldehyde का था वो C1 carbon involved है और जो आपका ketone है fructose है उसका C2 carbon तो यह 1,2 इसलिए हमने लिखा यह 1,2 linkage है aldehyde का anomeric carbon और ketone वाला भी anomeric carbon तो carbon number 1 और इसका carbon number 2 involved है तो यह 1,2 linkage है आप ध्यान से देख सकतो इस anomeric carbon पे आप कोई OH ग्रूप नहीं है क्योंकि यह जो था वो तो involved हो गया आपका किसमें इस linkage को बोलते हैं glycosidic linkage glycosidic linkage that means anomeric carbon का जो oxygen है वो involved हो जाए दूसरे carbon के साथ उसको बोलेंगे glycosidic linkage तो यह glycosidic linkage में चला गया इसलिए यह क्या हो जाएंगे non reducing sugar क्योंकि आप यहाँ पे anomeric carbon यह वाला और anomeric carbon यह वाले पे आपका कोई भी OH ग्रूप नहीं है तो यह non reducing sugar है सुक्रोज यह alpha d-glucose और beta d-fructose से मिलके बना है alpha d-glucose का carbon number one anomeric carbon और beta d-fructose का anomeric carbon number two इसलिए यह one two linkage है now इसके बारे में important point यह है कि वैसे तो यह सुक्रोज जो आपका dextro rotatory है that means यह light को right rotate करेगा लेकिन इसका जब आप hydrolysis करते हैं तो आपको जो मिल रहा है d-glucose d-glucose तो आपका dextro है right और यह जो beta d-fructose है यह liver rotatory यह livo है तो यह approach 52 degree से rotate करेगा अगर पलस में तो यह minus 92 से आपका back ultra direction में करेगा तो overall आप ध्यान से देख सकतो यह जो mixture है वो कैसा हो जाएगा livo ratatory right overall यह जो mixture है मेरा वो light को ultra direction में rotate करेगा इसलिए इस product को that means सुक्रोज के hydrolysis से यह जो दोनों product मिर रहे इनके mixture को हम बोलते है invert sugar क्या बोलेंगे invert sugar तो दियान दूश में बहुत सारी point आपको बताया और सारे question आपको इन ही में से कुछ न कुछ पूछे जाएंगे कि कौन कौन सा linkage है reducing है की नहीं invert sugar किसको बोलते है चलिए अब हम बात करते है maltose के बारे में तो right तो maltose के हमने क्या trick दिया था देखो goal mal तो that means आपको दो molecule लेना आपको alpha d glucose के right तो यह मैं बना रहा हूँ alpha बनाना मेरे को right तो alpha मतलब h उपर oh नीचे तो यह ch2 oh हो गया दूसरे वाले करवन पर oh right में है तो down तीसरे वाले पर oh left में है तो अब oh यह और वैसा ही एक यह होगा आपका alpha d glucose और एक molecule और मुझे बनाना है तो इसी type का एक molecule और आप बना ले again हमें alpha ही लेना है तो h up oh down में यहाँ पर oh down यहाँ पर oh up यहाँ पर oh down और यह ch2 oh हो गया अब क्या करना आपको इसका oh और इसका h यह water बाहर कर देना है तो यह मैं बाहर कर दे रहा हूँ तो आप जहां से देखो यह linkage बन गया तो यह जो linkage बना यह anomeric carbon 1 था और यहाँ anomeric carbon यहाँ 1 है यह 2, यह 3, यह 4 तो इसका 1 लिया इसका 4 इसका C1 और इसका carbon number 4 इन्वल हुआ है तो इसलिए यह कैसा linkage है 1-4 linkage है यह चीज़े पूछा सकता है यहाँ पर ध्यान दो तो इस carbon पे अब oh group नहीं बचा बट इधर वाले में इस carbon पे oh group बच गया इसलिए यह कैसा रहेगा reducing sugar रहेगे यह कैसा हो जाएगा reducing sugar हो जाएगा तो यह सब चीज़ आपको रटना नहीं है कि कैसे हो रहा है सब कुछ हमने आपको idea दिया है कि कैसे में बना रहा हूँ सब आपकी आँखों के सामने होगा now next हम बात करते हैं lactose के बारे में तो इसका हमने trick क्या दिया था आपको lactose से write कि यह जो है वो beta d galactose और यहां से देख सकते हो यह beta d glucose से बना हुआ है तो हमने कैसे बोला था कि beta देखो beta मतलब दोनों beta होंगे देखो मतलब dextro होंगे beta देखो गला में गुलू लगाओ और लगपती बन जाओ तो हमने एक beta d galactose बना जा है कैसे तो वो यहां से write क्योंकि आपको idea कैसे बनाते हैं यह beta कैसे हुआ क्योंकि OH-UP में galactose का हवर्थ projection है यह write यह anomeric carbon number 1 है यह 2, यह 3, यह 4, यह 5, यह 6 और वैसे यह OH-UP में तो यह beta है और यह anomeric carbon है 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यह आपको होगया beta d glucose तो इन दोनों में again आप क्या करेंगे इसका अगर OH ले रहे या किसी एक का OH और किसी एक का H-UP ले सकते हो तो अगर मैं यह बाहर कर दूँ तो यह बाहर करते ही क्या हो जागा आप ध्यान से देखो मैं हटा रहा हूँ तो यह water बाहर हो गया तो आपका कैसे linkage आ गया इस type से linkage आ जाएंगे यह आपका linkage आ गया तो इसमें ध्यान से देखो इसका बीटा-डी-गलकोज का आपका करवन नमबर 1 एनोमेरिक करवन यूज हुआ है और बीटा-डी-गलकोज का करवन नमबर 4 तो यह भी 1-4 linkage है तो इसमें भी एनोमेरिक करवन पर OH बचा हुआ है तो इसलिए यह भी क्या रहेंगे reducing sugar क्योंकि OH present है और आपको मालूना चाहिए lactose किसमें मिलता है milk में ही होता है तो इसको milk sugar भी हम बोच सकते है तो यह information based होगा कौन milk sugar है lactose reducing है non reducing है तो हमने आपको पहली बता रखा हो कि ज़्यादा ज़न जट आपको नहीं लेना है सारे ही reducing है except sucrose and polysaccharide वैसे अगर पहचानना हो structure draw करके दे दिया तो यह reducing है non reducing तो enumeric कारण पे OH present है कि नहीं वो देखना आपको और कैसे याद रखना है वो तो आपको बता दिया structure के लिए आपको बोल सकता है कि कौन lactose का structure है 4 structure draw करके दे दिया structure आपको कैसे याद रखना है तो उसके लिए भी trick दे रखा हूँ इसके लिए क्या था 3G word कि स्रीफ 3rd पे आपको OH को left में करना otherwise सारे OH right में यहाँ भी क्या था 3G that means 3rd पे OH को left में करना otherwise सारे right में यहाँ पे क्या था 3,4 दोनों पे change कर देना बाकी OH right में तो उसका howarth बनाना यह भी आपको trick बता रखाऊ फिर उससे उसका disaccharide बनाना यह सब हमारे लिए easy है आप जाते जाते एक छोटा सा ज्यान लेते हुए जाए तो देखो मैंने in general कोई भी आपका howarth projection बनाया है और यह वाला जो oxygen के बगल वाला carbon होता है जिस पे CH2 OH नहीं होता है वो आले carbon को आप जानते हैं इसको क्या बोलते है एनो-मेरिक carbon और यहाँ पे आप ध्यान से देखो तो एनो-मेरिक carbon पे OH प्रिजेंट है तो अभी यह मेरा जो sugar होगा वो reducing होगा अगर इसकी reaction मैं acidic medium में alcohol से करा दूँ तो क्या होगा यह water बाहर निकल करके OR attach हो जाएगा तो बाकी चीजें तो आपकी वैसे ही रहने वाली हैं तो इसलिए मैं उसमें कुछ भी नहीं कर रहा हूँ यह group जैसे लगे होगे यहाँ पे क्या हुआ यह h था अब यह o h की जगा क्या गया o और r कोई भी करवन होगा तो यह जो ether linkage हो गया ध्यान से देखो यह जो ether linkage हो गया आपका एक तो इधर एक तो पहले से present था और यहाँ पे ether linkage आया तो इस वाले linkage को बोलते हैं glycocytic linkage और इस condition में अब इस anomeric carbon पे यह जो anomeric carbon था इस पे अब कोई o h नहीं है तो इस condition में यह क्या हो जाएगा non reducing इस से पहले क्या था यह reducing क्योंकि वो o h present था अगर वो o h involve हो जाता है ether में convert हो जाता है तो फिर वो हो जाएगा non reducing और चुकि यह अभी ध्यान से देख सकतो यह aldehyde वाले साया होगा क्योंकि यह six member ring है तो यह यह वाला जो था आपका वो है hemiacetal इसको बोलेंगे hemiacetal क्योंकि एक ही ether linkage है और इसको बोलेंगे acetal क्योंकि दो ether linkage है two ether linkage यहाँ पे क्या है one ether linkage तो I hope मेरा यह परियास आपको बहुत पसंद आया होगा बायो मॉलिकुल को मैंने काफी easy बनाने की कोशिश की है